आप सबको नमस्ते और आप सबको ओम शांति बीसी के साथ में परमपिता परमात्मा आज हमारे 308वें दिन के ईश्वरीय वरदान में हमें हम आत्माओं को, ओम मतलब आत्मा, शांति मतलब मैं शांत स्वरूप आत्मा को कहते क्या हैं ताकि हमारे मन में शांति बने रहे और हम हमेशा अच्छे ही मार्गदर्शन पर परमात्मा जो हमारा करते हैं उसमें हम चलते रहें। तो आज के वरदान में बाबा कहते हैं, समाने और सामना, समाने की शक्ति और सामना करने की शक्ति, है ना, ये दो शक्तियाँ अगर हमारे पास में तो क्या होता है उसे देखें, सामान्य और सामना करने की शक्ति द्वारा सेवा में सफलता प्राप्त करने वाले रूहानी सेवाधारी भवा। देखा जाए तो सेवा तो सिर्फ ये नहीं कि मैंने स्पेशल टाइम निकाला और मैंने सेवा करी, चाहे वो जाकर के आप किसी एनजीओ में करें, चाहे आप सेवा सेंटर्स पे करें जाकर के सेवाएँ, लेकिन परमात्मा कहते हैं सेवा तो अपने घर में भी होती है। अगर आप किसी की सेवा करते हैं, किसी बुजुर्ग व्यक्ति की सेवा करते हैं, कोई बीमार है उसकी सेवा करते हैं, या जनरली ही अगर आप पूरे दिन भर में कुछ ना कुछ पकाते हैं, धोते हैं, साफ करते हैं, तो वो भी एक प्रकार की सेवा हो गई। और जब हम सेवा की फील्ड में हम उतरते हैं, जिसको हम कहते हैं नॉर्मल तरीके से कर्म भी कहें, तो जो भी हम कर्म करते हैं जिसमें किसी का उद्धार होता है या हमारा भी उद्धार होता हो, तो वो भी एक सेवा हो जाती है जिसमें कि हमारा औरों के साथ में वार्तालाप हो या औरों के साथ में बातचीत हो। तो देखते हैं बाबा क्या कहते हैं इसमें कि वो हम रूहानी सेवाधारी भी हो, चाहे कोई भी सेवाधार सेवा हो, उसमें हम सक्सेसफुल कैसे हों, उसमें हम सफलता मूर्त कैसे बने। तो बाबा कहते हैं रूहानी सेवाधारियों को सेवा के सिवाय कुछ भी सूझता नहीं। वैसे देखा है एक माता को भी क्या होता है, घर में अपने बच्चों का देखभाल करना, घर का आगे बढ़ाना, घर, घर को साफ रखना, उसके बिना कुछ सूझता नहीं, तो वो भी एक प्रकार की सेवा भी हो गई। तो परमात्मा कहते हैं वैसे वे मनसा वाचा कर्मणा, मन से भी, बोल से भी और कर्म करते हुए भी सर्विस से एक सेकंड भी रेस्ट नहीं लेते, इसलिए बेस्ट बन जाते हैं। तो जिसके मन में यह रहे हमेशा घर के बारे में अगर आप सोचें कि मैं मन से सबके बारे में अच्छा सोचूं, बच्चों के बारे में अच्छा सोचूं, पति के बारे में अच्छा सोचूं, पत्नी के बारे में अच्छा सोचूं, घर का कोई भी व्यक्ति हो, अगर वो मन से ये सोचे, वाचा से अच्छे शब्द निकाले या ज्ञान के शब्द का वर्णन करे अपने बच्चों के साथ में, बड़ों के साथ में, घर में, और कर्मणा से करके दिखाए कि ये कर्म कैसे करना है, किसी को अगर सिखाए कि डिसिप्लिन में रहना कैसे है, तो पहले खुद डिसिप्लिन में रहे। अगर औरों को सिखाना हो कि सफलता कैसे प्राप्त करनी हो, तो खुद ही इंथुजियाज्म में रहे, हमेशा ही आगे बढ़ने की इच्छा रखे, तो उसको देख करके उनके बच्चे भी आगे बढ़े। तो ये परिवार में अगर हर सदस्य करे तो एक दूसरे को देख करके वो एक प्रकार की सेवा ही कर रहे होते हैं। तो सेवा सिर्फ कोई स्पेशल जगह पर जाकर के सेवा नहीं होती है, घर में भी अगर आप गुणों के द्वारा, शक्तियों के द्वारा अगर आप एक एग्जाम्पल बन जाते हैं, सैम्पल बन जाते हैं औरों के लिए, तो वो भी एक सेवा स्थान बन जाता है हमारे लिए। तो आप कहते हैं वे सेवाओं में सफलता प्राप्त करने के लिए सदा यही स्लोगन याद रखते हैं कि समाना और सामना करना। अब ये दो अगर हमारे अंदर शक्तियाँ आ जाएँ तो सेवा करना आसान हो जाता है। इसको हम एग्ज़ाम्पल लेंगे। यही हमारा निशाना है। वे अपने पुराने संस्कारों को समाते हैं। अब जैसे एक सागर में क्या होता है, बहुत सारी नदियाँ आकर मिल जाती हैं। तो नदी कोई मैली हो सकती है, कोई साफ़ नदी हो सकती है, कोई अच्छी, कोई बुरी हो सकती है। तो हमें समाना क्या पड़ता है? औरों के संस्कार देखते हैं हम कि हमने जो बोला, सपोज़ एक माँ ने बच्चे को बोला, ऐसे न करो, ऐसे करो, लेकिन उसने उसी पुराने तरीके से करा जिससे कि कुछ खराब हो गया। तो माता को भी समाना पड़ता है उस बात को। वो गंदी नदी को क्या करना पड़ता है? समाना पड़ता है। लेकिन अगली बारी कहा उसको तो उसने अच्छा कर दिया तो अच्छी बात को भी समाना पड़ता है। तो उसी तरीके से परमात्मा कहते हैं, हमें समाना एक और चीज़ को पड़ता है। अब माता के अंदर या तो क्रोध आ सकता है, या माता के अंदर अहंकार आ सकता है। देखा मेरे बच्चे ने सबसे अच्छा काम किया, औरों के बच्चों से अच्छा किया, वो अहंकार भी आ सकता है, और अगर अच्छा नहीं किया तो क्रोध भी आ सकता है। ये क्रोध और अहंकार को समाना भी एक सागर की तरह ये भी आना चाहिए, ताकि वो जो घर है वहाँ पर शांति बने रहे, वहाँ पे सुख बने रहे, और जो बच्चे हैं जिनको वो सिखाने की कोशिश कर रही है, उनके अंदर आगे बढ़ने की इच्छा हो। अगर क्रोध कर दिया तो इच्छा मर जाएगी, और अगर अहंकार में बोल दिया बहुत अच्छे तुम तो सबसे अच्छे हो, तो उसके अंदर अहंकार आ जाएगा, तो आलसीपन आ जाएगा। तो परमात्मा कहते हैं इसलिए कि अगर आपके अंदर समाने की शक्ति है तो वो घर जो है वो सदा काल के लिए एक सेवा स्थान बढ़ेगा और आगे बढ़ते रहेंगे हर कोई उसमें। फिर दूसरी चीज परमात्मा क्या कहते हैं उसको देखते हैं, है ना। वे अपने पुराने संस्कारों को समाते हैं। अब ये भी हो सकता है कि ईर्ष्या हो जाए किसी के साथ में, तो अगर घर वालों को औरों के साथ में ईर्ष्या हो जाए, बाजू वाले घर के साथ में ईर्ष्या हो जाए, वो आगे बढ़ रहे हैं, हम आगे क्यों नहीं बढ़ रहे हैं, चाहे वो धन में हो, प्राप्तियों में हो, चीज़ों में हो, तो उसमें ईर्ष्या आ सकती है। वो भी संस्कार को समाना पड़ता है, क्योंकि परमात्मा कहते हैं ईर्ष्या के कारण कोई व्यक्ति आगे बढ़ नहीं सकता। वो औरों के ऊपर ज़्यादा फोकस करता है और अपने ऊपर कम फोकस करता है। मतलब फोकस भी तो किस पे करना है, अपने खूबियों पे फोकस करना है। परमात्मा ने हर किसी को गुण दिए हुए हैं, वो औरों को गुण, औरों के गुणों को देख करके चलता है, लेकिन भगवान ने आपको भी तो बनाया है ना, तो आपके अंदर क्या गुण है, आप अपने गुणों को आगे बढ़ाओ। उनके जैसा तो आप बन नहीं सकते क्योंकि वो आत्मा अलग है और आप आत्मा अलग हो। ये ज्ञान हो जाता है तो सम्माने की शक्ति आती है, और अपने पुराने संस्कार जो हैं, चाहे वो ईर्ष्या के संस्कार हों, घृणा के संस्कार हों, अहंकार के संस्कार हों, उनको समाना पड़ता है, नहीं तो वो ही हमारे लिए एक फांसी का फंदा बन जाते हैं, वो हमारे सुख शांति को घोट देते हैं। तो परमात्मा कहते हैं और सामना माया से करने, ना कि दैवी परिवार से। तो अब क्या होता क्या है, अगर कोई चीज़ मानी गई या नहीं मानी गई घर में, अगर मानी गई तो आप खुश हो गए, और अगर नहीं मानी गई तो फिर क्या माया जागृत हो जाती है। माया किस रूप में आती है, क्रोध आ जाता है। आपने मेरी बात क्यों नहीं मानी, कैसे नहीं मानी, मैंने कहा था ना ये नहीं करना है, यही ठीक था, देखा आप हमेशा जब मेरी बात नहीं मानते तो ऐसे ही होता है। तो ये होगी माया की बातें हो गई। तो माया से करते, तो बाबा कहते हैं और समा और सामना माया से करना है हमें। हमारे अंदर जो ये अहंकार आ रहा है अचानक से या क्रोध आ रहा है, वो चीज़ जो होती है वो औरों के दिल को जलाती है, औरों के मन को जलाती है। तो हमें वो माया को दबा देना है अपने अंदर, उसका सामना करना है, ना कि और लोगों का सामना करना है जिन्होंने हमारी बात को नहीं माना है। तो परमात्मा कहते हैं, अगर हम अपने अंदर के जागृत होने वाले अहंकार को संभालें और उसका सामना कर लें, या ईर्ष्या का या क्रोध आ रहा है हमारे अंदर, उसको संभालें और उसका सामना कर लें तो जाकर के उस घर में शांति बनी रहेगी। लेकिन हम करते क्या हैं, हम और लोगों का सामना करते हैं कि आपको जब बताया गया था, आपको जब समझाया गया था, कितनी बारी समझाएँ आपको, आप सुनते ही नहीं हो, आप ये करते ही नहीं हो, आपकी बुद्धि को क्या हो गया है, आप ऐसे ही हो, आप पैदा ही ऐसे हुए थे, तुम हो ही ऐसे। तो ये जो बातें होती हैं, ये समाना नहीं हुआ। इसका मतलब क्या हुआ, सागर क्या हो रहा है, उछल खा रहा है। अंदर का सागर जो समा नहीं पा रहा है इन बातों को, अंदर उत्तेजना जो हो रही है उसको समा नहीं पाएँगे तो फिर क्या होगा, वो उत्तेजना और में फैलेगी, घर में अशांति होगी, घर में सुख शांति नहीं होगी, तो उस घर में कभी भी प्रोग्रेस आ नहीं सकती। इसलिए परमात्मा कहते हैं कि माया का सामना करना है, औरों का सामना नहीं करना है। अब ये चीज़ आपके घर में भी लागू होती है, ये चीज़ आपके जहाँ पे आप काम करते हैं, चाहे वो ऑफिस हो चाहे वो बिजनेस हो, वहाँ पे भी लागू होती है, और साथ ही साथ सेवा केंद्र में भी, ब्रह्मा कुमारी में भी, ब्रह्मा कुमार और कुमारियाँ आपस में अगर एक समा ना पाएँ एक दूसरे की बातों को, इधर की बात उधर कर दे, उधर की बात उधर कर दे, तो वो उस सेवा सेंटर में भी वाइब्रेशंस खराब हो जाएंगी। वैसे आपके घर में भी वाइब्रेशंस खराब हो जाएंगी। तो ये ज्ञान जो है ये हर जगह के लिए है। फिर बाबा कहते हैं ऐसे बच्चे जो नॉलेजफुल के साथ साथ पावरफुल भी हैं। कौन सी पावर? समाने की पावर और सामना करने की पावर। सामना कैसा करना है? अपने अंदर की कमजोरियों का, ना कि और लोगों का। तो पावरफुल भी हैं, उन्हें, उन्हें ही कहा जाता है रूहानी सेवाधारी। तो क्या आप अपने घर के रूहानी सेवाधारी हैं? क्या आप अपने ऑफिस के रूहानी सेवाधारी हैं? क्या आप अपने बिजनेस में जिन व्यक्तियों के साथ में आप संपर्क संबंध में आते हैं, क्या आप उनके रूहानी सेवाधारी हैं? आप हैं क्या? और वो पहचानने के लिए आप Brahma Kumari godly spiritual university में जाकर के सीख सकते हैं कि आप हैं कौन और किस प्रकार की आत्मा है और आपको बनना क्या है। तो आज के ईश्वरीय वरदान, आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें। ओम शांति।